नमस्कार, Next9news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। अतीक अहमद की हत्या हो गई, उसके बाद लगातार यूपी में सियासत गरमाती हुई नजर आ रही है। यूपी में कानून व्यवस्था पर लगातार सवालिया निशान खड़े किए जा रहे हैं। चौंतीस साल से माफिया अतीक और उसके गुर्गों से लोहा लेती आई सूरज कली अतीक अशरफ की हत्या के बाद भी पूरी तरह सुकून में नहीं है। जी हाँ, सूरज कली इस आ, समय काफी चर्चा का विषय बनी हुई है। क्या है पूरा मामला वो आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि उनका कहना क्या है। उनका कहना है कि अतीक भले ही मर गया लेकिन उसके गुर्गे तो अभी भी हैं, इसलिए सरकार उन्हें और उसके परिवार को सुरक्षा दे। ये बात कहती हुई वो नजर आ रही है। तो दो आ, करोड़ों की जमीन हथियाने के लिए अतीक ने ही उनके पति को अगवा किया था, तब से उनका कोई पता भी नहीं चला है। तो चौंतीस साल से माफिया अतीक और उसके गुर्गे से लोहा लेती आई सूरजकली अतीक अशरफ की हत्या के बाद भी पूरी तरह सुकून में नहीं है। उनका कहना है कि अतीक भले मर गया लेकिन उसके गुर्गे तो अभी भी हैं, इसलिए सरकार उन्हें और उनके परिवार वालों को सुरक्षा दे। आपको बता दें, झलवा में रहने वाली सूरजकली के पति बृजमोहन कुशवाहा के पास बारह बीघे जमीन थी। जब झलवा का विकास होने लगा तो जमीन की कीमत करोड़ों में पहुंच गई। बृजमोहन कुशवाहा का अतीक के पिता फिरोज के घर आना जाना था। वो फिरोज अहमद से ट्रैक्टर किराए पर लेकर खेती करते थे। इस बीच अतीक जुर्म की दुनिया में बड़ा नाम बन गया। तो ऐसे में खौफ की जो खौफ का जो माहौल बना हुआ है वो पूरे यूपी में बना हुआ है। वो पैसे में कमाने में लग गया। उसके गिरोह के लोग विवादित जमीनों पर कब्जा कर उसे बेचने का धंधा करने लगे थे। अतीक बृजमोहन कुशवाहा की बारह बीघा जमीन कब्जाने की फिराक में लग गया। उसने बृजमोहन से जमीन बेचने को कहा, वो नहीं माने तो घर पर हमला कराया। इसके बाद भी बृजमोहन टस से मस नहीं हुए। तो कहीं ना कहीं इसलिए बृजमोहन और सूरजकली के आ, पूरे परिवार में अभी इस वक्त डर का माहौल बना हुआ है। उनका कहना है कि कहीं ना कहीं अतीक के जो गुर्गे हैं वो इस वक्त जिंदा हैं और वो उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए यूपी पुलिस से इस महिला ने सुरक्षा की गुहार लगाई है। कहा गया है कि उनको किसी भी वक्त नुकसान पहुंचाया जा सकता है, इसलिए डर का माहौल इस वक्त उनके परिवार में बना हुआ है। तो ऐसे में लगातार ये कयास लगाए जा रहे थे कि अतीक की हत्या के बाद आखिरकार जो उसके गुर्गे हैं उसको पकड़ने की यूपी पुलिस लगातार जद्दोजहद कर रही है, लेकिन क्या उसके गुर्गों को भी जल्द ही पुलिस पकड़ पाएगी? उसका जो पूरा गैंग है, अतीक अहमद का पूरा गैंग, उसको पकड़ने में आखिरकार पुलिस कब कामयाब हो पाएगी? ये लगातार सवाल इस वक्त बना हुआ है। अब सूरजकली और बृजमोहन को क्या यूपी पुलिस सुरक्षा देती है या फिर नहीं, ये आने वाले समय में देखना काफी दिलचस्प होगा। लेकिन यूपी की सियासत इस वक्त अतीक अहमद की हत्या के बाद गर्माती हुई नजर आ रही है। आपकी इस मामले पर क्या कुछ राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Next9news।